Hello guys, welcome. 24 April 2019 का daily current affair discuss करने वाले हैं। टोटल 8 न्यूज़ हैं इस वीडियो में जो कि हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जिन लोगों ने अभी तक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया है वो व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लें, फेसबुक पेज को लाइक कर दें। लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ पर हम RRB से जुड़ा हुआ स्टडी मटेरियल और इन daily current affairs की PDF आपके साथ शेयर करते हैं, तो वहाँ पर जाकर आप इनको सेव कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। शुरुआत करते हैं पहली न्यूज़ के साथ। वर्ल्ड बुक डे 2019 23 अप्रैल। हर साल 23 अप्रैल को वर्ल्ड बुक डे मनाया जाता है। यूनेस्को और उसके साथी ऑर्गेनाइजेशंस ने 23 अप्रैल को as a world book day celebrate करने की शुरुआत की थी। इसके अलावा इस डे को world book and copyright day के नाम से भी जाना जाता है कि और इस ओकेज़न का जो मेन मोटिव है वो है प्रमोट करना joy of books and art of reading. इन ये दो बेसिकली मोटिव हैं इस ओकेज़न को सेलिब्रेट करने के। 23 अप्रैल को ही ऐसा क्यों चुना गया, उसकी वजह यह है कि इसी दिन जो कि बहुत ही रिनाउंड ऑथर्स हैं उनका निधन हुआ था। विलियम शेक्सपियर, सर्वेंटिस या फिर गार्सिलासो की बात की जाए तो इन तीनों का ही निधन 23 अप्रैल को हुआ था। तो इसी वजह से 1995 में यूनेस्को ने अपनी जनरल कॉन्फ्रेंस जो कि पेरिस में हुई थी, इस दिन को वर्ल्ड बुक डे के नाम से फाइनलाइज कर दिया था इन ऑथर्स को ऑनर करने के लिए। Next news, Indonesia releases special stamp on the theme of Ramayana. Actually Indonesia और इंडिया के बहुत ही पुराने संबंध हैं और इन संबंधों की 70वीं सालगिरह को यादगार बनाने के लिए इंडोनेशिया ने एक बहुत ही यादगार तरीके से एक स्पेशल स्टैम्प बनाया है जिसकी थीम जो है वो रामायणा पर बेस्ड है। इस स्टैम्प को जो डिज़ाइन किया है वो बहुत ही रिनाउंड इंडोनेशियन स्कल्पचर है, मूर्तिकार है पद्मश्री बपक नियोमन नुआर्ता, उन्होंने इसको डिज़ाइन किया है। और इसमें जो चित्रण किया गया है वो जटायु जी का चित्रण किया गया है, जहाँ पर वो सीता जी को बचा रहे हैं, उनका अपहरण होने से बचा रहे हैं। इसके अलावा इस इवेंट के दौरान इंडिया के एम्बेसडर प्रदीप कुमार रावत और इंडोनेशिया के vice foreign minister Abdul Rahman Mohammad भी मौजूद रहे। Next, Shri Rajendra Kumar Nayak took over as CGDA। Shri Rajendra Kumar Nayak ji 52वें controller general of defence accounts बन चुके हैं। वो इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विसेज के 1983 बैच से हैं। श्री नायक जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट असाइनमेंट्स को संभाल चुके हैं डिफेंस अकाउंट्स डिपार्टमेंट में। इससे पहले वो additional controller general of defence accounts थे डिफेंस अकाउंट्स डिपार्टमेंट में, और अब वो CGDA बन चुके हैं 52वें। Next, Bajrang Punia wins gold in Asian wrestling championship. जैसा कि हमें उम्मीद थी पूरी पूरी, क्योंकि बजरंग पुनिया जो है वो वर्ल्ड के नंबर 1 रेसलर हैं इस समय। उन्होंने एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड जीत लिया है भारत के लिए और रिक्लेम किया है इस गोल्ड मेडल को। उन्होंने फाइनल में कजाकिस्तान के सायात बेग को हराकर 65 किलोग्राम वर्ग की कैटेगरी में फ्री स्टाइल फाइनल में गोल्ड इंडिया के नाम किया है। इससे पहले 2017 में भी वो गोल्ड मेडल जीत चुके हैं एशियन एथलेटिक्स Asian wrestling championship में। और प्रवीण राणा की बात की जाए तो प्रवीण राणा हार गए फाइनल में, उन्होंने सिल्वर मेडल जीता है इंडिया के लिए। और 97 किलोग्राम की कैटेगरी में सिटीवार्ट काडियान ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है इंडिया के लिए चाइना के हयोबिन गाओ को हराकर। Next, IIM Bangalore becomes only Indian institute to feature in QS EMBA rankings 2019। IIM Bangalore की बात की जाए तो Indian Institute of Management Bangalore बहुत ही जाना माना हमारे यहाँ का बी स्कूल है, बिजनेस स्कूल है। उसने दोबारा से ग्लोबल लेवल पर अपने आप को रिप्रेजेंट किया है, इंडियन इंस्टीट्यूट को रिप्रेजेंट किया है। इसका post graduate programme enterprise management 12वीं rank पर APAC listing में आया है। इसके अलावा 61वीं रैंकिंग पर है ये globally QS executive MBA ranking 2019 में। और ये भारत का केवल अकेला बिजनेस स्कूल है जिसने कि टॉप 100 स्कूल्स में अपना नाम किया है। QS ranking जो है उसके डिफरेंट पैरामीटर्स हैं, जैसे कि leadership, executive profile, diversity and career outcomes, ये सब उसकी रैंकिंग के पैरामीटर्स होते हैं। और इन्हीं रैंकिंग पर खरा उतरते हुए IIM Bangalore 61वें नंबर पर रहा है। नेक्स्ट, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है, क्योंकि इन डेली करंट अफेयर्स को हम डेली बेसिस पर लाते रहते हैं, आपका कहीं ना कहीं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत फ़ायदा करेंगे ये। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। BCCI shift IPL final from Chennai to Hyderabad. IPL के जितने भी फैंस हैं उनके लिए एक न्यूज़ है कि जो IPL का फाइनल होने वाला था चेन्नई में, वो शिफ्ट होकर अब हैदराबाद को हो गया है। 12 मई को ये होना था और ये अब चेन्नई के बजाय हैदराबाद में होगा। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन को परमिशन लेनी थी गवर्नमेंट से, जिससे कि वो जो 3 बंद स्टैंड्स हैं उनको खोल सके, पर वो परमिशन नहीं मिल पाई है। इसकी वजह से अब इसको हैदराबाद शिफ्ट कर दिया गया है। अगर इन स्टेडियम्स की बात की जाए तो चेन्नई का क्रिकेट स्टेडियम को M.A. Chidambaram stadium कहा जाता है और हैदराबाद क्रिकेट स्टेडियम जो है राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, बैंकिंग की कुछ न्यूज़ देख लेते हैं। बैंकिंग सेक्टर से बड़ी जुड़ी हुई न्यूज़ है और बड़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Government raises authorised capital of Allahabad Bank to ₹8,000 crore. बहुत ही पुराना बैंक है इलाहाबाद बैंक, जो कि स्टेट ओन्ड है। उसको 23 अप्रैल को गवर्नमेंट ने उसकी जो ऑथराइज्ड कैपिटल है उसकी लिमिट 5,000 करोड़ से बढ़ाकर 8,000 करोड़ कर दी गई है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कंसल्टेशन की थी Reserve Bank of India RBI के साथ और उसके बाद ऑथराइज्ड कैपिटल बैंक की बढ़ा दी गई है। इसके बढ़ने से फ़ायदा ये होगा कि बैंक जो है अब और ज़्यादा फंड जो है वो रेज़ कर पाएगा। अगर बात की जाए इलाहाबाद बैंक की तो हेडक्वार्टर इसका कोलकाता में है। इसको 24 अप्रैल 1865, बहुत ही पहले इसको खोजा गया था, बहुत शुरुआत हुई थी इसकी बहुत ही पहले, जैसा कि आप देख रहे होंगे 1865 में। इसके MD और CEO जो हैं वो हैं SS Mallikarjun Rao. ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा। Next, RBI approves the proposal of HDFC for holding a 9.9% stake in Bandhan Bank. जैसे कि आप जानते होंगे शायद कि जो HDFC bank है और बंधन बैंक है, इन दोनों में एक मर्जर हुआ था। मर्जर क्या हुआ था कि जो HDFC bank की एक शाखा है गृह फाइनेंस, गृह जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे गृह फाइनेंस, वो हाउसिंग फाइनेंस आर्म है HDFC limited की, उसको टेक ओवर कर लिया था बंधन बैंक ने जनवरी 2019 में। इसके एवज में 9.9% जो स्टेक है बंधन बैंक का वो HDFC को दे दिया गया। RBI ने इसके लिए हरी झंडी दे दी है और इस स्कीम से जो है वो अप्रूवल मिल गया है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल का, और जितने भी शेयर होल्डर्स हैं गृह फाइनेंस और बंधन बैंक के, उसने अप्रूवल दे दिया है इस स्टेक को होल्ड करने के लिए। तो टोटल ये 8 न्यूज़ थी आज के वीडियो की 24 अप्रैल की, जो कि हम कंप्लीट कर चुके हैं। 25 अप्रैल के करंट अफेयर्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन इसका मिल जाए और आप उसको देख सकें।